This is professor M H और आज डिस्कस करेंगे हम लोग Capital Budgeting टेक्निक। जो Capital Budgeting टेक्निक के बारे में हम लोग ने लास्ट टाइम लास्ट वीडियो में देखा था, आज इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने वाले हैं। तो Capital Budgeting टेक्निक्स है वो छः इंपॉर्टेंट टेक्निक्स है। First is payback period, second is discounted payback period, third is net present value, profitability index, accounting rate of return and last one payback profitability. तो इसके अंदर हम लोग ने इसका ओवरऑल ब्रीफ Introduction देख लिया था। अब इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। तो first of all we will see the practical question of the first three item. ये जो तीन आइटम दिया है इसका हम लोग सबसे पहले प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे। तो पहले कैसे देखेंगे कि Payback Period कैसे निकालते हैं, Discounted Payback Period कैसे निकालते हैं और फिर Net Present Value कैसे निकालते हैं। और बाकी तीन का हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो लेट्स स्टार्ट। तो हमारे पास एक क्वेश्चन दिया है कि you are required to calculate payback period, discounted payback period, net present value following information of Akbar Limited. Select a machine of two mutually exclusive equipment, PV rate ratio is 10%. यहाँ पे मशीन और इक्विपमेंट आ गया, आप इक्विपमेंट अज्यूम करो। इक्विपमेंट है दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब होता है दोनों में से कोई एक ही सेलेक्ट कर सकते, दोनों नहीं कर सकते। तो अगर एक को सेलेक्ट किया तो दूसरा आउट हो जाएगा। तो आपको ये बताना है कि कौन सा आई-, कौन सी इक्विपमेंट हम लोग सेलेक्ट करें based on these three methods. ठीक है, तो इंफॉर्मेशन दिया है कि इक्विपमेंट वन का कॉस्ट जो है वो दस लाख है, इक्विपमेंट टू का पंद्रह लाख है। एक्सपेक्टेड लाइफ, वो इक्विपमेंट को आप पाँच साल यूज़ कर सकते हो, टू को भी पाँच साल यूज़ कर सकते हो। जैसे ही आपने ये दस लाख का मशीन यूज़ किया, हर साल आपको तीन लाख रुपए आएगा इक्विपमेंट वन से और इक्विपमेंट टू से चार लाख आएगा। इस इंफॉर्मेशन को लेके हमें कैलकुलेट करना है कि Payback Period कितना है, Discounted Payback Period कितना है, Net Present Value क्या है। तो लेट्स स्टार्ट विथ, तो सबसे पहले हम लोग इसका क्या करेंगे, इक्विपमेंट वन का देखेंगे। तो सबसे पहले इक्विपमेंट वन, तो लिख लेने का इक्विपमेंट वन। अब हमें सबसे पहले क्या निकालना है, Payback Period निकालना है। अब देखो Payback Period निकालने का दो फॉर्मूला है, दो फॉर्मेट है। हम लोग को कैसे फॉलो करना है वो मैं आपको यहाँ पे सिखाऊंगा। तो याद रखना Payback Period को निकालने का दो फॉर्मूला है, दो मेथड है। वो दो मेथड कैसे यूज़ करेंगे दैट वी विल सी। तो सबसे पहले क्या करने का, ईयर लिखने का। क्या लिखने का, ईयर। अब ये कितने साल का है, दोनों फाइव फाइव ईयर्स है। तो आपको ईयर लिखना है फाइव ईयर्स, लेकिन स्टार्ट करना है ज़ीरो से। तो सबसे पहले लिखने का ज़ीरो, फिर वन, ऐसे ही करके आगे बढ़ जाना है, फाइव तक लिखना है। तो ज़ीरो से स्टार्ट करना है, ईयर जब लिखोगे तो ज़ीरो से स्टार्ट करना है, फिर वन टू थ्री जितने भी साल दिए होंगे वो लिखना है। फिर आपके पास क्या दिया है, कैश फ्लो दिया है, कैश फ्लो लिखने का उसको ए फॉर्म दे दो, कैश फ्लो ए। और फिर यहाँ पे कैश फ्लो का मतलब कितना होता है कि आपके पास पैसे का कितना इनफ्लो आया, आउटफ्लो गया, तो that's why it is cash flow. तो आपने देखा होगा कि पहले हम लोग को दस लाख रुपया डालना पड़ रहा है, दस लाख रुपया स्पेंड करेंगे तब जाके आपको साल में तीन तीन लाख रुपया मिलेगा कि नहीं मिलेगा। पहले हम लोग इक्विपमेंट वन कर रहे हैं तो तीन तीन लाख रुपया हम लोग को मिलने वाला है। तो सबसे पहला दस लाख डालेंगे तो हम लोग जब दस लाख डालेंगे उसको जीरो में लिखने का माइनस टेन लाख। अब माइनस टेन लाख क्यों लिखा हम लोग ने, माइनस टेन लाख क्यों लिखा हम लोग ने? क्योंकि सबसे पहला पैसा अपनी तरफ से जाएगा इसलिए माइनस में हुआ। फिर फर्स्ट ईयर जैसे ही एंड होगा तो हम लोग को तीन लाख रुपए प्लस में आएगा, फिर सेकेंड ईयर प्लस में, फिर से थर्ड ईयर प्लस में, ऐसे पाँचों साल में आपको तीन तीन लाख रुपए आएगा। आई बात समझ में? तो ये डेटा हम लोग को पहला लिखना है। अब इस डेटा के बेस पे हम लोग को क्या निकालना है, पहला हम लोग को निकालना है Payback पीरियड। क्या निकालना है? Payback पीरियड निकालना है। तो Payback पीरियड निकालने का दो फॉर्मूला है। तो सबसे पहला, जब कैश इनफ्लो कांस्टेंट रहे, ठीक है, क्या क्या रहे? कांस्टेंट रहे, तो जब when cash inflow is constant, अगर कांस्टेंट है तो फॉर्मूला हम लोग को ये यूज करना पड़ेगा, investment value divide by cash inflow per annum. जब कैश इनफ्लो तीन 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 सब जगह तीन तीन है, चार चार है, पाँच पाँच है, जो भी अमाउंट है वो हर ईयर में सेम है, तो आपको ये फॉर्मूला लिखना है, investment value divide by cash inflow per annum. तो इन्वेस्टमेंट वैल्यू कितना है? माइनस दस लाख, तो आपने तो दस लाख लिखना है। तो दस lakh divide by cash inflow कितना है? तीन, तो दस लाख डिवाइड बाय तीन। और छोटा करेंगे इसको, डिवाइड करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री ईयर्स आएगा, और छोटा करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री ईयर्स आएगा, और छोटा करेंगे तो आपको आएगा ये थ्री इयर्स फोर मंथ्स। कैसे आया फोर मंथ? ये पॉइंट थ्री थ्री है ना, इसको बारह से मल्टीप्लाई करो, तो जब when you do, when you do twelve multiply by zero point thirty three तो you will get three point nine six, मतलब फोर मंथ्स। तो थ्री इयर्स फोर मंथ लगेगा। तो ये जो इन्वेस्टमेंट आपने दस लाख का किया है, इसको रिकवर होने के लिए कितना साल लगेगा? तीन साल चार महीना लगेगा। ये कैसा है? कांस्टेंट है, तब ये फॉर्मूला यूज करने का, ठीक है। और दूसरा फॉर्मूला है, चाहे कांस्टेंट रहे या ना रहे, ठीक है, मतलब कैश इनफ्लो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ तो आपको समझ में आएगा। When cash inflow is constant और नॉट कांस्टेंट, ठीक है, चाहे कांस्टेंट हो चाहे कांस्टेंट ना हो, आपको ये फॉर्मूला यूज करना है तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे सॉल्व करना है। तो कोई भी सम आएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे फॉर्मूला लिखूंगा Payback पीरियड, ये और है, हाँ, या तो ऐसे करो या तो इस तरीके से करो। तो ये वाला क्यों बता रहा हूँ मैं आपको, ये वाला क्यों बता रहा हूँ, ये वाला इसलिए बता रहा हूँ कि ये मेथड आप यूज़ करोगे ना तो आप चाहे कांस्टेंट वाला यूज़ करो या दूसरा जो अनकॉन्स्टेंट है वो वाला यूज़ करोगे तो भी आपका Payback पीरियड आ जाएगा। आई बात समझ में? तो चाहे ये यूज़ करो, चाहे आपको फॉर्मूला यूज़ करना पड़े, कुछ भी यूज़ कर सकते हो। तो ये दोनों में वन दिया है क्योंकि दोनों में से कुछ एक फार्मूला यूज़ करना है। तो फार्मूला कैसे बनेगा? फार्मूला पहले हम लोग को ये जो कैश इनफ्लो दिया है ना, इसको क्या करने का? क्यूमुलेटिव करने का। अब क्यूमुलेटिव कैसे होता है? तो क्यूमुलेटिव में क्या करने का, जो पहला अमाउंट है ना उसको ऐसे ही लिखो, तो माइनस दस लाख है, माइनस दस लाख आएगा। अब माइनस दस लाख कैलकुलेटर पे लो तो माइनस टेन लाख, फिर क्या है नीचे वाला ऐड करने का, ऐसे क्रॉस में ऐड करने का, तो माइनस दस लाख प्लस तीन लाख तो माइनस का सात लाख बचेगा। फिर माइनस सात लाख प्लस तीन लाख तो माइनस का चार लाख बचेगा। फिर माइनस चार लाख प्लस तीन लाख तो माइनस का एक लाख बचेगा। फिर माइनस एक लाख प्लस तीन लाख तो प्लस का दो, और फिर दो और तीन तो पाँच हो जाएगा। ये क्यूमुलेटिव बना लो। क्यूमुलेटिव बनाने के बाद ये फॉर्मूला लिखो। तो ये फॉर्मूला कैसे लिखने का, देखो ये बहुत बड़ा फॉर्मूला लिखा है आपको, है ना। तो क्या करने का, बहुत सिंपल है, इसको मैं और अच्छे से समझाता हूँ। पहले तो क्यूमुलेटिव कर लेने का, फिर जो लास्ट माइनस आएगा ना क्यूमुलेटिव में, उसका ईयर देखो, उसका ईयर कौन सा है, तीन है, तो तीन को ध्यान में रखो, तो थ्री इयर्स। और फिर ये जो माइनस है इसको मैं हाईलाइट करता हूँ रेड से, ये जो माइनस है उसके नेक्स्ट ईयर का कैश फ्लो का प्लस वाला लो, तो उसके नेक्स्ट ईयर में कैश फ्लो कितना है, तीन लाख है, तो एक लाख डिवाइड बाय तीन लाख करो, तो कुछ इस तरीके से दिखेगा, three years plus one lakh divide by three lakh. तो इसको आप जब करोगे और छोटा करोगे तो it will become three years point thirty three, और छोटा करोगे थ्री पॉइंट थ्री ईयर्स और सेम आ जाएगा थ्री ईयर्स फोर मंथ। तो देखो जैसा ये फॉर्मूला यूज़ किया ऐसे भी यूज़ करोगे, लेकिन ये जो फॉर्मूला यहाँ पे दिया है चाहे वो कांस्टेंट रहे कैश फ्लो, चाहे कांस्टेंट ना रहे, आप ये फॉर्मूला यूज़ करोगे तो आंसर सेम आने वाला है। लेकिन ये जो फॉर्मूला दिया है यहाँ पे, ये जो फॉर्मूला दिया है ये सिर्फ और सिर्फ जब कांस्टेंट रहेगा तभी यूज़ करना है। आई बात समझ में, यस और नो? तो ये तो हो गया आपका Payback पीरियड। फिर से बता देता हूँ इसमें कैसे लेने का, ऐसा क्यूमुलेटिव करके लास्ट माइनस वाले का ईयर लेने का, तो लास्ट वही दिया देखो, last minus amount cumulative of a year, तो लास्ट माइनस का ईयर कौन सा है, तीन ईयर, तो तीन ईयर लिख दिया इधर, लिखा कि नहीं लिखा। फिर वही last minus divide by next cash flow का अमाउंट, तो नेक्स्ट कैश फ्लो का कितना है, तीन लाख है, क्योंकि तीन ईयर है ना, तीन ईयर के बाद चार ईयर आता है, तो चौथा ईयर आता है, तो तीन लाख, तो one lakh divide by three lakh, तो यही किया है, आंसर आ गया ये वाला। आई बात समझ में?
यस और नो? ठीक है, तो ये आपका Payback पीरियड हो गया। अब Discounted Payback पीरियड निकालेंगे, तो Discounted Payback पीरियड निकालने के लिए सबसे पहला मैं क्या करूँगा, इसका नाम लिख लूँगा डिस्काउंटेड। पहले बता देता हूँ क्या है ये Payback पीरियड का मतलब ये होता है कि जो तीन ईयर फोर मंथ्स आया, मतलब ये दस लाख रुपया आपको रिकवर होने में <coughs> थ्री इयर्स फोर मंथ लगेंगे। कितना साल लगेगा आपको? दस लाख रुपया जो ये पैसा आपने इन्वेस्ट किया है वो कितने साल में रिटर्न आएगा? कितने साल में रिटर्न आएगा? थ्री इयर्स फोर मंथ में आएगा। समझ में आया इसका मतलब समझा? अब Discounted Payback पीरियड का मतलब भी वही है, कितने साल में पैसा आएगा, लेकिन अगर हमने ये अमाउंट जो आ रहे हैं हमारे पास तीन तीन लाख, इसको अगर हम लोग ने टाइम वैल्यू ऑफ मनी में निकाला, मतलब प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से निकाला, क्योंकि देखो आज जो तीन लाख रुपया मिल रहा है और पाँच साल के बाद जो तीन लाख मिल रहा है, दोनों की वैल्यू चेंज होगी। मिलेगा अमाउंट सेम दोनों ईयर में, वन ईयर में भी तीन लाख मिलेगा, फिफ्थ ईयर में भी तीन लाख मिलेगा, लेकिन फर्स्ट ईयर में तीन लाख का वैल्यू कुछ और होगा और फिफ्थ ईयर में तीन लाख का वैल्यू कुछ और होगा। आई बात समझ में? तो ये जो टाइम वैल्यू ऑफ मनी है, आप बोल सकते हैं इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को एडजस्ट करके आप Payback पीरियड निकालते हैं। तो इसमें निकालने में कोई बड़ी बात नहीं है। हम लोग को क्या करना है, ये जो हम लोग ने यहाँ पे लिखा है इसको नहीं यूज़ करना है, सिर्फ कैश इनफ्लो को यूज़ करना है। तो कैश इनफ्लो जो आपको दिया रहेगा वो, अब इसका क्यूमुलेटिव नहीं लेने का, अब हम लोग को लिखना है पीवी फैक्टर। क्या लिखना है? PV factor. तो पीवी फैक्टर कितना दिया था, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, देखो यहाँ पे दिया टेन परसेंट, तो टेन परसेंट यहाँ लिखेंगे। तो सबसे जीरो ईयर में क्या आएगा, वन आएगा। अब वन के बाद मतलब आपके पास अगर एक रुपया है तो एक साल के बाद अगर दस परसेंट आपका पीवी फैक्टर है तो एक साल के बाद उसका वैल्यू कितना आएगा, जीरो पॉइंट नाइन्टी पैसा। अब बोलेंगे सर ये कैसा, तो इसको निकालने के लिए आपको इस तरीके से करना पड़ेगा, one divide by one point one zero, one zero क्यों लिया, क्योंकि टेन परसेंट है। अगर नाइन होता तो one divide by one point zero nine हो जाता, फाइव परसेंट होता तो one divide by one point zero five हो जाता। सिंगल डिजिट है तो zero five zero nine zero eight लेने का, डबल डिजिट है तो one point one zero, one point one two, one point one five इस तरीके से लेने का। और क्या करना है, आपको इक्वल दबाना है। तो वन डिवाइड बाय, कैलकुलेटर पे ले लो अभी, one divide by one point one zero equal, तो आपको आएगा जीरो पॉइंट नाइन जीरो नाइन, फिर इक्वल तो आएगा जीरो पॉइंट एट टू सिक्स, फिर इक्वल, और को कुछ मत दबाना तो गलत हो जाएगा, जीरो पॉइंट सेवन फाइव वन, फिर अगेन जीरो पॉइंट सिक्स एट थ्री, फिर जीरो पॉइंट सिक्स टू वन आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि जो एक रुपया आज आपके पास है उसका वैल्यू एक साल के बाद नब्बे पैसा, दो साल के बाद एटी थ्री पैसा, तीन साल के बाद सेवेंटी फाइव पैसा, सिक्सटी एट पैसा, सिक्सटी टू पैसा, मतलब वो रहेगा एक ही रुपया, लेकिन उसका जो वैल्यू है अंदर का जो वैल्यू है वो इतना हो जाएगा। अब क्या करने का, इसको क्या करने का, यही अमाउंट को कैश इनफ्लो से मल्टीप्लाई करने का। ये कब करने का, जब आप Discounted Payback Period निकाल रहे हो तो, ठीक है। तो Discounted Payback Period में कैश इनफ्लो लेने का, फिर पीवी फैक्टर निकालने का, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करने का। जब इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वन को माइनस टेन लाख से करोगे तो माइनस टेन लाख ही आएगा। फिर three lakh multiply by zero point nine zero nine इतना आएगा। फिर थ्री लाख मल्टीप्लाई बाय इतना, इतना आएगा। फिर three lakh multiply by zero point seven five one तो two twenty five three hundred आएगा। फिर three lakh multiply by zero six zero point six eight three, फिर three lakh multiply by zero point six two one ये आएगा। तो ये अमाउंट आ गया। अब ये अमाउंट को लेके आपको क्या करना है, क्यूमुलेटिव करना है, क्योंकि हम लोग को Payback Period ही निकालना है, लेकिन डिस्काउंटेड, तो Discounted Value आ गई। अब इसका क्यूमुलेटिव निकालो। यहाँ पे नॉर्मल के Payback Period में क्या था, सीधा कैश फ्लो को क्यूमुलेटिव किया। अब इसको क्यूमुलेटिव करेंगे तो सबसे पहला अमाउंट तो सेम आने वाला है, फिर यही अमाउंट में ये अमाउंट ऐड करो तो माइनस टेन लाख प्लस ये अमाउंट, तो माइनस में seven lakh twenty seven two seventy three plus two forty seven eight hundred, तो माइनस में four seventy nine four seventy three plus two two five three double zero, तो माइनस में two forty four one seventy three plus two lakh four thousand nine hundred, तो माइनस में forty nine two seventy three plus one eighty six three hundred, तो one lakh thirty seven zero thirty seven. तो हम लोग को क्या देखना है, लास्ट माइनस देखना है। तो लास्ट माइनस किधर है, ये वाला। तो लास्ट माइनस का ईयर कौन सा है, चार साल, तो यही लिखेंगे। फॉर्मूला उसका वही है, लेकिन मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ। लास्ट माइनस का ईयर कौन सा है, फोर ईयर्स, तो फोर ईयर लिखने का। आई बात समझ में। और four lakh four ninety two seven forty nine two seventy three divide by next amount ये वाला लेने का, तो नेक्स्ट अमाउंट ये, तो forty nine two seventy three divide by one eighty six three hundred, इसी को करेंगे तो आएगा four years plus four nine two seventy three divide by one eighty six three hundred. और छोटा करेंगे इतना आएगा, और छोटा करेंगे इतना आएगा, और छोटा करेंगे four year three point twelve three point one two months. आए बात समझ में। तो ये जीरो पॉइंट ट्वेंटी सिक्स है ना, तो इसको बारह से मल्टीप्लाई कर देने का, तो आपको समझ में आएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। Twelve into zero point twenty six तो आपको आएगा थ्री पॉइंट वन टू। ये मैंने शॉर्ट में कर दिया है, लेकिन आप इसको कर सकते हो, ठीक है। तो समझ में आया, यही दिया है इसमें। देखो last minus amount in cumulative of C year, तो लास्ट माइनस है इतना, उसका क्यूमुलेटिव है फोर। फिर last minus amount in cumulative तो four lakh four ninety two seventy three divide by next year amount in this वाला कॉलम, तो दिस वाला कॉलम इज दिस, तो लास्ट वाला is one eighty six three hundred. आई बात समझ में, यस और नो? तो ये हो गया आपका Payback Period और Discounted Payback Period। अब आते हैं थर्ड वाला, That is your net present value. तो Net Present Value बहुत सिंपल है, जो आपने ये वाला किया ना present value of cash inflow, इसको टोटल करो विदाउट माइनस टेन लाख लिए, तो इसको टोटल करेंगे तो आपको मिलेगा कुछ इतना eleven lakh thirty seven zero seventy three. इसको टोटल करना है बस, माइनस दस लाख नहीं लेना है। तो कितना आया ये, तो total present value of cash inflow minus investment value. तो जितना भी present value of cash inflow रहेगा उसमें से इन्वेस्टमेंट वैल्यू माइनस करो, तो कितना है eleven lakh thirty seven zero twenty seven है, उसमें से दस लाख माइनस करो तो वही आएगा इधर पे। तो आप इधर देखेंगे तो eleven lakh thirty seven zero twenty seven minus ten lakh, तो one lakh thirty seven zero twenty seven, this would be your net present value. समझ में आया क्या? यस और नो? समझा कि नहीं समझा? तो ये तो सिर्फ आपका इक्विपमेंट वन हो गया। ऐसे ही आपको किसका करना है, इक्विपमेंट टू को भी करना है और फिर दोनों को इवेलुएट करना है। इक्विपमेंट वन तो हो गया, अब करेंगे हम लोग क्या, इक्विपमेंट टू। तो इक्विपमेंट टू पे आते हैं। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इक्विपमेंट टू, फिर ये भी देखो इक्विपमेंट टू में कितना है, पंद्रह लाख है, फाइव ईयर्स है, चालीस चार लाख का इनफ्लो आ रहा है। तो सबसे पहले मैं ईयर लिखूंगा, ईयर लिखने के बाद मैं स्टार्ट किससे करूँगा, वन से, और फिर पूरे पाँच साल आपको लिखने हैं। फिर डायरेक्टली क्या लिखना है, जो कैश इनफ्लो आ रहा है चार लाख, तो चार लाख आपको पर ईयर आ रहा है। तो यहाँ पे कैश इनफ्लो लिखो, पहला जीरो में क्या लिखने का, जितना पैसा गया, तो कितना पैसा गया, पंद्रह लाख गया, तो माइनस में पंद्रह लाख, फिर हर साल कितना कितना, चार चार लाख आपको लिखना है। ठीक है, तो ये आपको दो डेटा लिख देना है। फिर आपको डायरेक्टली क्या करना है, डायरेक्टली आपको क्या करना है, फॉर्मूला लिखना है। तो फॉर्मूला अगर आप लिखेंगे तो आपको दिखेगा ये यहाँ पे लिखा है Payback Period। तो दोनों मेथड से करना है, जब कांस्टेंट हो तो सीधा इन्वेस्टमेंट में से फोर लाख डिवाइड करो, तो investment divide by cash inflow, तो इन्वेस्टमेंट कितना है पंद्रह लाख डिवाइड बाय फोर लाख, तो आएगा आपका पंद्रह lakh divide by four lakh is equal to three point seven, three point seven years. या और छोटा करें इसको तो थ्री इयर्स नाइन मंथ्स। कैसे आया, पॉइंट सेवेंटी फाइव को आप मल्टीप्लाई करो, पॉइंट सेवेंटी फाइव को आप मल्टीप्लाई करो ट्वेल्व से, तो twelve multiply by zero point seven five nine months. आई बात समझ में, यस और नो? और मैंने आपको शॉर्टकट ये भी बताया था कि ये फॉर्मूला अगर नहीं यूज़ करना है क्योंकि कांस्टेंट इसमें दिया है, अगर कांस्टेंट नहीं हुआ तो, तो फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा, तो इसलिए don't use this formula, use this one only. Directly लिखो Payback Period और क्या करने का, क्यूमुलेटिव निकालने का। क्या करने का, क्यूमुलेटिव। तो पहला जो आएगा माइनस पंद्रह लाख सेम रहेगा। माइनस पंद्रह लाख कैसे लिखने का, कैलकुलेटर पे पहले माइनस का साइन दबाने का, फिर पंद्रह लाख लिखने का, प्लस चार लाख तो कितना आएगा, माइनस का नौ ग्यारह लाख, फिर माइनस ग्यारह प्लस फोर लाख तो माइनस का कितना आएगा सात, फिर चार लाख, फिर माइनस का तीन, फिर चार लाख प्लस में वन, फिर चार लाख करेंगे तो पाँच लाख आ जाएगा। आई बात समझ में? अब इसके अंदर देखने का, ठीक है, इसमें अंदर देखने का लास्ट माइनस, तो लास्ट माइनस कौन सा था? ये वाला, उसके सामने का ईयर, तो कितना हो गया? यही फॉर्मूला इधर लिखा है। तो लास्ट माइनस का ईयर कितना है? थ्री इयर्स है, बराबर है। तो थ्री इयर्स और फिर डिवाइड करने का प्लस लास्ट माइनस अमाउंट तीन lakh divide by four lakh, तो आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा, three years plus four lakh divide by three lakh divide by four lakh. और छोटा करेंगे इसको तो three years point seventy five और three point seven five is your years, is your payback period. समझ में आया? यस और नो? तो क्या करना है, Payback पीरियड अगर फॉर्मूले से करना है तो आपको क्या करना है, क्यूमुलेटिव निकालना है। एक बार आपका क्यूमुलेटिव निकल गया, एक बार आपका क्यूमुलेटिव निकल गया, उसके बाद जो लास्ट क्यूमुलेटिव में जो लास्ट माइनस अमाउंट है ना वो लेने का, डिवाइड बाय कैश फ्लो का नेक्स्ट ईयर, तो ये वाले ईयर का नेक्स्ट ईयर फोर्थ ईयर का लेने का, तो चार लाख, तो डिवाइड बाय चार लाख, सॉल्व करेंगे ये आएगा। आई बात समझ में? यस और नो? अब हम लोग निकालेंगे Discounted Payback पीरियड। तो मैंने आपको Discounted Payback पीरियड का इक्विपमेंट वन में आपको एक्सप्लेन किया था क्या करने का, कैश फ्लो लेने का, ठीक है। अब प्रेजेंट वैल्यू लेंगे, Present value कितने का था, टेन परसेंट में, तो वो तो सेम ही रहने वाला है जो आपने इक्विपमेंट वन का लिया था, तो सेम आ जाएगा जो मैंने एक्सप्लेन किया था, zero point nine, zero point eight two, zero point seven five, zero point six eight, zero point six two, ठीक है। अब दोनों को क्या करने का, मल्टीप्लाई करने का, कैश फ्लो को और इसको, तो इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो present value of cash inflow मिलेगा, तो यहाँ पे आएगा पंद्रह लाख, चार lakh multiply by zero point nine zero nine, तो three thirty six, thirty six, thirty six आएगा। फिर चार lakh multiply by zero point eight two six तो आएगा three lakh thirty four hundred. फिर चार lakh multiply by zero point seven five one तो थ्री लाख फोर हंड्रेड। फिर चार lakh multiply by zero point six eight three तो आपको आएगा ये, और चार lakh multiply by zero point six two one it will give you figure of two four eight four double zero. अब इसका क्यूमुलेटिव करने का, ठीक है, क्यूमुलेटिव करेंगे तो पहला माइनस जो रहेगा वो माइनस ही दिखेगा, फिर माइनस पंद्रह लाख कैलकुलेटर पे लिखने का माइनस पंद्रह लाख प्लस ये अमाउंट, तो ये अमाउंट करेंगे तो माइनस में इतना प्लस ये अमाउंट तो आएगा आपको ये, फिर प्लस ये अमाउंट तो आएगा ये, फिर माइनस में ये जो आया इसमें प्लस दिस अमाउंट तो ये, फिर माइनस का दिस ये करेंगे तो ये प्लस का आ जाएगा। अब इसको निकालने के लिए फॉर्मूला देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, लेकिन मैं आपको फॉर्मूला थोड़ा इजी वे से बता देता हूँ। जब क्यूमुलेटिव करोगे तो क्यूमुलेटिव में जो लास्ट माइनस है वो लेने का, उसके सामने वाला ईयर, तो कौन सा है, चार साल है, तो चार साल याद रखो, ठीक है। इसके सामने वाला कौन सा ईयर है, चार साल, तो चार साल याद रखो। फिर यही अमाउंट को नेक्स्ट अमाउंट से डिवाइड करो, मतलब ये अमाउंट उसके क्रॉस में जो रहेगा ना उसके अमाउंट से, ये देखो हाईलाइट किया, तो this amount divide by this, तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो four years plus two thirty two three sixty four ये वाला amount divide by two forty eight four hundred, solve करेंगे इसको तो ये आएगा, और सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, और छोटा कर लेंगे तो फोर इयर्स इलेवन मंथ्स आ, आ जाएगा। समझ में आई बात? यस और नो? तो ये फॉर्मूला चाहिए तो लिख सकते हो, या डायरेक्टली अमाउंट के थ्रू कैलकुलेट करना चाहते हो तो भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपका Discounted Payback Period। अब लास्ट वाला आएगा नेट प्रेजेंट वैल्यू, जो कि बहुत ही सिंपल है। ये बताता है कि आपका जो प्रेजेंट वैल्यू है आज, उसका नेट कितना है, मतलब अपने इन्वेस्टमेंट माइनस कर दो, जितना भी पैसा आपको आज मिल रहा है पाँच साल में जो मिलेगा उसका आज का वैल्यू लो, माइनस कर दो आपका इन्वेस्टमेंट। इसका मतलब ये होता है तो आपको पाँच साल तक ये अमाउंट मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा? ये अमाउंट मिलेगा ना, ये वाला नहीं, ये तो गया, ये पंद्रह लाख तो गया, ये पूरे अमाउंट मिलेंगे, तो इसको टोटल करने का है, तो इसको टोटल करेंगे तो that is total present value of cash inflow. तो पंद्रह लाख सोलह हज़ार छत्तीस, लेकिन इन्वेस्टमेंट कितना किया पंद्रह, तो माइनस करो तो सोलह हज़ार छत्तीस आएगा। तो यही यहाँ पे किया है, total present value of cash inflow minus investment value, और करेंगे तो ये पंद्रह लाख माइनस होएगा, और छोटा करेंगे तो इट विल गिव यू सोलह लाख थर्टी सिक्स, सोलह हज़ार थर्टी सिक्स। तो ये है आपका पूरा क्वेश्चन। अब ये पूरा क्वेश्चन इस तरीके से ख़त्म नहीं होगा। ये जो अमाउंट दिया है ना, three years nine months, four years eleven month और ये सोलह हज़ार थर्टी सिक्स, ये इक्विपमेंट वन का भी लेने का, तो one lakh thirty seven zero twenty seven, four year three point one two year, three years four month. इसको क्या करने का, एक टेबल के थ्रू बनाने का। सबसे पहला क्या लिखने का, इक्विपमेंट वन टू, फिर तीनों कैटेगरी लिखने का, कौन कौन सी कैटेगरी में टेक्निक आप यूज़ किए, तो Payback Period। अब तीनों का लिखो इक्विपमेंट वन, तीनों का लिखो इक्विपमेंट टू का। अब चेक करो तो पहले इक्विपमेंट का Payback Period कितना था, थ्री पॉइंट थ्री ईयर्स था। इक्विपमेंट टू का कितना है, थ्री पॉइंट सेवन फाइव, तो ये वाला अच्छा है तो ये वाला सेलेक्ट करो, तो ये ग्रीन से हाईलाइट कर देता हूँ। फिर four years twenty six, four point twenty six year था, इधर पे फोर पॉइंट नाइन फोर है, तो ये वाला छोटा है तो ये वाला हम लोग सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे देखो वन थर्टी सेवन लाख मिल रहा है, one lakh thirty seven thousand, यहाँ पे सोलह हज़ार ही मिल रहा है, तो क्यों सोलह हज़ार लेने का, one lakh thirty seven thousand लेंगे तो ये आ जाएगा। तो इसके हिसाब से हम लोग कौन सा इक्विपमेंट सेलेक्ट करेंगे, equipment one. That you have to write like this, based on above calculation we will select equipment one. अब समझ में आया, यस और नो? तो ये आपको क्वेश्चन दिया है, इसको आप गो थ्रू करो, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos. Thank you.